Embrace the power of knowledge at Sanskriti University, ranked first in most in most promising university in engineering and management in India. Visit www.sanskriti.
प्रधानमंत्री जी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। कहा जा रहा है कि हाजीपुर से सांसद बिहार से Chirag Paswan ji कैबिनेट मिनिस्टर के तौर पर शपथ लेने जा रहे हैं।
आप सब मेरा समर्पण मेरे प्रधानमंत्री जी के प्रति जानते हैं। जीवन के कठिन दौर में था, चुनाव प्रचार में था, किसी भी भूमिका में था, मेरा लक्ष्य स्पष्ट था। लक्ष्य मेरे प्रधानमंत्री जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाना था। आज मेरे लिए सबसे बड़े उत्साह की बात यही है कि उस लक्ष्य को हम लोग पूरा करने जा रहे हैं। मेरे प्रधानमंत्री तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। इस बात का उत्साह मुझमें, मेरे पार्टी के हर एक सांसद, हर एक नेता, हर एक कार्यकर्ता और nda के हर एक कार्यकर्ता में इस बात का उत्साह है। कौन अब सरकार में आता है, नहीं आता है, कौन मंत्री बनता है, नहीं बनता है, ये किसी भी घटक दल की प्राथमिकताओं में नहीं है। मैं कई बार मीडिया चैनल पे सुनता हूँ कि इसने ये मांग की, वो मांग की, किसी ने नहीं। कल nda की बैठक में सिर्फ हम लोगों ने प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व को पुनः स्वीकारते हुए औपचारिकता हम लोगों ने निभाई है। प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री बने, इस बात की तत्परता हम सब में है।
कहा जा रहा है मीडिया में ऐसी चर्चा थी और तो आपने भी देखा होगा, सुना होगा कि आपके पार्टी की तरफ से दो मंत्री, तीन मंत्री के पद की मांग की गई है, इसमें कितनी सच्चाई है?
मैं पूरी तरीके से इन बातों का मैं खंडन करता हूँ। कोई मांग नहीं है और मांग हो भी नहीं सकती है, क्योंकि हम लोग का लक्ष्य ही प्रधानमंत्री जी को प्रधानमंत्री बनाना था। उसके लिए हर एक घटक दल ने अपनी एक ईमानदार भूमिका निभाने का काम किया। ये विशेषाधिकार पूर्णतः मेरे प्रधानमंत्री जी के पास ही है कि वो अपने मंत्रिमंडल में किसको जगह देते हैं, नहीं देते हैं। ऐसे में किसी घटक दल की कोई मांग नहीं है।
इंडिया ब्लॉक की तरफ से कहा जा रहा है कि आपकी पार्टी हो या चंद्रबाबू नायडू की पार्टी हो या नीतीश कुमार की पार्टी हो, उनको अप्रोच किया जा रहा है। क्या आपके पास भी फोन कॉल आए?
महत्वाकांक्षाओं को साधने के लिए एक विफल प्रयास संभवतः विपक्षी दल जरूर कर सकता है और करने का संभवतः वो प्रयास भी कर रहे होंगे, क्योंकि इन लोगों के लिए नीति सिद्धांत मायने नहीं रखते। जनादेश का अपमान करने तक के लिए ये परहेज नहीं करते जब अपनी महत्वाकांक्षाओं को सिद्ध करने की बात आती है। ऐसे में ये जनादेश पूर्णतः nda के लिए है, nda के पक्ष के लिए है। ये जनादेश ये जनादेश मेरे प्रधानमंत्री जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाने के लिए है। ऐसे में कोई भी घटक दल इस जनादेश का अपमान नहीं करेगा। मजबूती से हम सब प्रधानमंत्री जी के साथ हैं। जल्द सरकार बनेगी और वो पाँच साल मजबूती से सरकार चलेगी।
और आखिरी सवाल की एलजेपी का स्ट्राइक रेट हंड्रेड परसेंट रहा, पिछली बार भी हंड्रेड परसेंट, क्या वजह मानते हैं और कौन सा आपने ग्राउंड पे काम किया कि आपका स्ट्राइक रेट हंड्रेड परसेंट रहा लेकिन आपके जो एलाइज पार्टी है उनका स्ट्राइक रेट इतना अच्छा नहीं रहा?
देखिए, मुझे लगता है पहली बात तो मेहनत का कोई पर्याय नहीं हो सकता है। जिस तरीके से मेरे पार्टी के हर एक नेता, हर एक कार्यकर्ता ने मेहनत की, ज़मीनी स्तर पर जाकर, हवा हवाई नहीं, ज़मीनी स्तर पर जाकर उसका ज़रूर हम लोग को लाभ मिला। बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट की सोच के साथ मैं आगे बढ़ रहा हूँ।
ऐसे में बिहार को विकसित प्रदेश बनाने की ये सोच है। मुझे लगता है बिहार की जनता ने उस सोच का पूरा समर्थन किया, उस पर विश्वास रखा और पाँच के पाँच प्रत्याशी जिस तरीके से उनको जिताकर भारत की संसद में भेजने का काम किया, ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ भी आता है। ऐसे में उनकी उम्मीदों पर खरा उतरने की भी बड़ी ज़िम्मेदारी अगले पाँच वर्षों में हम सब के ऊपर है, जिसको बखूबी हम लोग पूरा करेंगे।
शुक्रिया।